हैलो फ्रेंड्स वेलकं वैक टो आर चैनल इन टूड़ी इडिओ आउ टो टेल यू आउट तो सॉल्व आटो रिस्टारट प्रोब्लें इस डिवाइस में आटो रिस्टार्ट और सैमसंग लोको क्योंट प्रोब्लें ठीक कैसे करें मेरा जो Samsung डिवाइस है यह हर दिन एक से दो बार आट्मेटी रिश्टर्ड होता है और कभी-कभी रिश्टर्ड के दोरन Samsung लोगों पर अटक जाता है अब ज़रा सोचिए किसी के साथ आप फोन पर बात कर रहे हैं या कोई गेम खेल रहे हैं या कोई काम कर रहे हैं अगर उस वक्त फोन रिश्टर्ड होता है तो कैसे लगेगा दोस्तो अज की इस वीडियो में इस प्रॉब्लम को ठीक काने का मेरा जो experience रहा है वो मैं आपके साथ सेयर करूंगा वीडियो में कुछ important step दिखाऊंगा अगर आप सही से follow करेंगे तो आपको भी problem solve हो जाएगा कभी-कभी सब्ट्रेक रहस होने के करण और टो रिश्टर्ड या लोगों पर अटक जाने का problem हो सकते हैं इस हलत में फोन को नर्मल तरीके से रिश्टर्ड करना possible नहीं होगा इसलिए फोर्स रिश्टर्ड करना पड़ेगा आप साइड में power button और भॉलो माइनस बटन को एक साथ दबाए रखना है 10 से 15 सेकंड बाद फोन हलका सभाइवेट होगा अग डिस्प्ले के उपर सेंप्संग की लोगो आएगा तब छोड़ देना उसके बाद डिवाइस अपने आप रिश्टर्ड हो जाएगा दोस्तों अगर आपका डिवाइस इस तरीके से on हो गया आए तो second step फॉलो कीजिए ताकि ये दूबारा auto restart ना हो सके इस डिवाइस में एक special features दी गई है जब आपका फोन ज़्यादा गरम हो जाएगा या कोई technical issue redact करेगा ताब वो automatic restart होगा इससे डिवाइस की performance ठीक रहते हैं अगर आप इस features को बंद करना चाहते हैं तो फोन की settings open करें settings open करने के बाद scroll card to way नीचे की ओर जाएए इसके बाद device के आए फिर से नीचे की ओर जाके auto optimization पे क्लिक करें दोस्तों यहां पे एक option देखने को मिलेगा auto restart अगर यह on किया हुआ है तो उसे बंद कर दीजिए इससे आपका device auto restart होना बंद हो जाएगा इसके अलबा आप अपने device की internet storage कम से कम 20-25% खाली रखिए अगर कोई फास्तुकी आप install किया हुआ है तो उसे uninstall कर सकते है गेम कहलते समाई या किसी काम करते समाई अगर फोन ज़्यादा गरम हो जाए तो कुछ समाई के लिए फोन को side में रख दीजिए इससे device की performance बहतर होगा और feature में ऐसा कोई problem नहीं आएगा दोस्तो अब यह दोनों प्रोसेस अप्लाई कर लिया है अगर इससे आपका problem हो जाते है तो ठीक है अगर नहीं हुआ है तो जान ले कि आपके फोन की hardware में serious कोई problem हुआ है हम लोगों ने कहीं पर notice कि आए कि इस तरह का problem जातर फोन में software update करने के बाद ही होता है software update करना कोई बूरी बात नहीं है लेकिन कभी-कभी software update में बाग या glitch के वाए से motherboard damage हो जाते है अगर आपके साथ ऐसा हुआ है तो मुझे comment करके बताइए दोस्तो इसके केबल एक ही free solution है hard reset अब अपना फोन को एक बार hard reset करके देख सकते है hard reset करने से अपके फोन में जितने साड़े important data वागरा होगा जैसे कि photo, video, apps, जो भी है सब कुछ delete हो जाएगा तो सबसे पहले power button and volume down button को एक साथ hold करके रखना है जब display off हो जाए तुरंद power button और volume plus button को प्रेस करके रखना है फिर samsung का require remote एक्टिवेट हो जाएगा samsung require remote में कुछ इस तरह के interface देखने को मिलेगा इसी interface में हमारे mobile का task इन बिल्कुल काम नहीं करेगा कोई भी settings एक्सेस करने के लिए power button और volume की का इस्तेमाल करना होगा यहाँ पर reboot system now select है अब phone को format करने के लिए volume down button को प्रेस करके wipe data और factory set में जाना है next एक बर power button दबाए wipe all user data मदलब screen lock के साथ साथ पूरा phone format होने जा रहा है इसके बाद एक बर volume down button को प्रेस कीजिए फिर power button दबाए कुछी सेकंड में phone का साथ एटा डिलीट हो जाएगा data format होने में कभी कभी 10 से 20 में लग सकते है मेरा phone में बोड़ी पूरा खाली था इसलिए बाद जल्दी हो गया है यहाँ reboot system now option selected है तो आप एक बार power उन्दा भाए फिर आपका device automatic चाले हो जाएगा mobile चाले होने में थोरा सामाई लगता है तो आप टिंसन ना करें दोस्तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा device स्टार्ट हो गया है नमबर फोर service center दोस्तो हार्ड डिसिट करके 90% लोग का problem ठीक हो गया था अगर आपके किसमत वाके ही खराब है तो आपके लिए last option service center है अपके device में मादर बहुत डेमज हो चुका है क्रिप्या इसके बाद nearest को इस Samsung service center या mobile repair दुकन पे लेके जाई है और एक चीज़ कर सकते हैं अगर device कभी कभी on हो रहा है तो अपना phone किसी नए device के साथ exchange कर सकते हैं तो दोस्तों उम्मीद करते हो कि एजनकरी आपके लिए helpful रहा होगा तो इस वीडियो को लाइक करके हमरे चैनलेंज सब्स्रेप करना ना भूल